मान लेते हैं आप मार्केट गए और वहाँ से आप एक एकदम नया transformer मार्केट से खरीद के लाए हैं, ठीक है। अब इस transformer को तुम्हें एनर्जाइज करना है, तो इसको एनर्जाइज करने के लिए आपने क्या करा, इसको एक एसी सोर्स से कनेक्ट करा, लेकिन आपने अभी इसका स्विच ऑन नहीं करा है, ठीक है, और लोड भी अभी कोई कनेक्ट नहीं करा है। आपने इसके no load current को ट्रैक करने के लिए एक एमीटर लगाया। इस एमीटर का क्या काम है, ये एमीटर आपको बताएगा no load current. ऐसा क्यों? क्योंकि इस समय आपने कोई लोड नहीं लगाया हुआ है। तो हमने transformer में पढ़ा है कि जब कोई लोड नहीं कनेक्ट होता है, अगर हम उस समय transformer को सोर्स से कनेक्ट कर दें तो ऐसे केस में हमें no load current के बारे में जानका-, जानकारी मिलती है, ठीक है। तो अब ये एमीटर मुझे क्या बताएगा, no load current बताएगा, ठीक, बिल्कुल नया transformer है। अब क्या करा आपने, इस एमीटर का अगर आपने स्केल की बात करें तो इसका कुछ इस तरीके का एक मैंने मॉडर्न स्केल ले लिया है। इस स्केल के अंदर खास बात क्या होगी, ये एमीटर की रीडिंग को बताएगा। यहाँ पे ये जो लेवल है, पहला लेवल है, ये बताएगा no load current, यानी कि आइडियली अगर हम बात करते हैं तो no load current, क्योंकि हम जानते हैं transformer के अंदर no load current तुम्हारा 2 से 3% होता है, ठीक है, फुल लोड करंट के। तो यहाँ पे ये जो आप इनिशियल लेवल देख रहे हो ये बताएगा कि no load current आपका कुछ इस तरीके के रेंज में रहना चाहिए था, फुल लोड करंट आपका ये लेवल में रहना चाहिए। यानी कि अगर आप transformer नया अच्छा सा transformer बना हुआ लाए हो तो उसका no load current इस लेवल के नीचे रहना चाहिए और फुल लोड करंट यहाँ तक रहना चाहिए। लेकिन आपने क्या करा, अब आपने अपने सप्लाई को स्विच ऑन करा। जैसे ही आपने स्विच को कनेक्ट करा, आपने एमीटर में जो रीडिंग दिखाई वो इस तरीके की एकदम से बहुत हाई रीडिंग देखने को आपको मिली, ठीक है। एकदम से रीडिंग इतनी ज़्यादा हाई, कोई लोड कनेक्ट नहीं है, किसी भी तरीके का एक्स्ट्रा करंट नहीं है। तो आपने क्या देखा कि no load current जो कि आपका बहुत ही कम होना चाहिए था 2 टू 3%, वो इतना ज़्यादा आपको हाई देखने को मिलेगा। और यही no load current यानी कि जो तुम्हें देखने को मिल रहा है, इसी को हम लोग कहते हैं inrush current, ठीक है। मेरा नाम pranjal है, तो आज हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे, चर्चा करेंगे कि inrush current क्या होता है और जानेंगे इसकी डिटेल्स। शुरू करते हैं। सबसे पहले ये सारी प्रॉब्लम शुरू क्यों हुई, ऐसा क्यों हुआ, जरा उसको समझते हैं। आपने अगर हम बात करते हैं सप्लाई वोल्टेज की, तो कुछ इस तरीके की एसी वेव फॉर्म होगी हमारे सप्लाई वोल्टेज की, जिसको हम कनेक्ट कर रहे हैं transformer से। नाउ अगर आप इस transformer को सप्लाई को कनेक्ट कर देते हो, स्विच ऑन करते हो एट v equal to zero, यानी कि t equal to zero and v equal to zero, जिस समय सप्लाई वोल्टेज 0 पे था, अगर आपने यहाँ पे कनेक्ट करा तो आपको देखने को मिलेगा कि transformer के अंदर जो फ्लक्स होता है, जो कोर के अंदर जो फ्लक्स होता है, यूजफुल फ्लक्स, वो आपको डबल देखने को मिलेगा, यानी कि जितना होना चाहिए। यानी कि अगर transformer की कोर फाइव एम के लिए डिजाइन की गई है तो आप देखोगे कि आपको डबल फ्लक्स देखने को मिलेगा, इसीलिए इसका नाम है doubling effect. इसके ऊपर ऑलरेडी मैं पुराने लेक्चर ले चुका हूँ, काफ़ी डिटेल में हमने इसके ऊपर चर्चा करी थी। Switching transient of transformer, doubling effect, residual effect, सब कुछ हमने देखा था, तो पुराने लेक्चर आप मेरे इसके लिए देख सकते हो। तो हुआ क्या कि अगर आपने स्विच ऑन करा है अपने transformer का, जो स्विच जो आपने कनेक्ट करा, अगर वो टी इक्वल टू जीरो पर कनेक्ट कर दिया तो कोर के अंदर मैग्नेटिक इनर्शिया के कारण आपको डबल फ्लक्स देखने को मिलेगा और इसको हम लोग कहेंगे doubling effect. नाउ इस doubling effect का क्या असर होगा?
तो इफेक्ट क्या होता है, doubling effect के होने से हुआ क्या, तो इसके लिए हम लोग को थोड़ा सा बी एच कर्व देखना पड़ेगा। अगर transformer के बी एच कर्व की बात करें तो कुछ इस तरीके का बी एच कर्व होता है, शुरुआत में लीनियर एंड देन सेचुरेट होने लगता है। तो होता क्या है कि नॉर्मली अगर हमारा transformer होता है, यानी कि जो जनरली हमारी डिजायर्ड होती है, तो उस केस के अंदर फ्लक्स की वैल्यू फाइव एम होती है। नाउ इस फाइव एम को जनरेट करने के लिए बहुत छोटा सा current two to three percent of full load current I O one की जरूरत पड़ती है। इसको हम लोग कह देते हैं no load current one. Now लेकिन हुआ क्या, क्योंकि अब हमारा जो फ्लक्स है वो टू फाइव एम चला गया है, तो उतने ज़्यादा फ्लक्स को जनरेट करने के लिए, यानी कि हम डबल फ्लक्स होने से क्या हुआ, मैं नॉन लीनियर रीजन में चला गया, यानी कि सेचुरेशन के क्लोज। अब उसका असर क्या हुआ कि उतना फ्लक्स बनाने के लिए, यानी कि डबल, डबल फ्लक्स बनाने के लिए जो मुझे करंट चाहिए होगा वो आई ओ टू। ना देखने में लग रहा है कि बहुत छोटा सा है, लेकिन अगर मैं बात करूं डिफरेंस की, तो ये जो डिफरेंस होता है फिफ्टी टू सिक्सटी टाइम्स का डिफरेंस होता है। यानी कि जहां हम no load current two to three percent लेते थे, वहाँ five to six percent of full load current हमें no load current को लेना पड़ता है, ठीक है। और ऐसा सब कुछ क्यों हो रहा है, क्योंकि doubling effect आपका पिक्चर में है। तो इस doubling effect यानी कि इस डबल फ्लक्स को जनरेट करने के लिए जो no load current की जरूरत पड़ती है वो फिफ्टी टू सिक्सटी टाइम ज़्यादा होती है as compare to five M generate करने के लिए। देखो कितनी अजीब बात है, अगर ये कर्व लीनियर होता तो ऐसे केस में डबल फ्लक्स जनरेट करने के लिए डबल no load current की जरूरत पड़ती, पर यहाँ पे क्योंकि ये कर्व नॉन लीनियर है इसीलिए हमें क्या हो रहा है फिफ्टी टू सिक्सटी टाइम्स, ठीक है। I hope समझ में आ रहा होगा। तो क्योंकि बी एच कर्व या कह सकते हैं नॉन लीनियरिटी होती है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स में, इसीलिए आपको जो डबल फ्लक्स को डबल कर, डबल फ्लक्स को जनरेट करने के लिए डबल करंट की जरूरत नहीं पड़ती, fifty to sixty times extra current की जरूरत पड़ती है। I hope ये समझ में आ गई होगी। तो हुआ क्या, साइकिल बना लेते हैं, doubling effect आया टू फाइव एम, इस doubling effect के कारण no load current जो था वो आई ओ वन से लेके आई ओ टू पे शिफ्ट हो गया। ये कितना था, फिफ्टी टू सिक्सटी टाइम्स था आई ओ वन से, या कह सकता हूँ फाइव टू सिक्स टाइम्स था फुल लोड करंट। इसी की वजह से जो एमीटर की रीडिंग थी वो इतनी ज़्यादा हाई आपको देखने को मिल रही थी। तो I hope रीज़न समझ में आ गया होगा। तो ये जो आपके एमीटर में जब आपने स्विच ऑन करा इसको और आपने जो रीडिंग इतनी ज़्यादा देखी उसका रीज़न समझ में आ गया होगा। तो इसी को हम लोग कहते हैं, यानी कि ये जो आई नॉट टू है, this is what we called inrush current. यही वो inrush current है जिसकी वजह से एमीटर इतनी ज़्यादा रीडिंग दे रहा है। नाउ अब इसकी ज़रा वेवफॉर्म देख लेते हैं inrush current की। तो अगर इस वेवफॉर्म को ड्रॉ करने के लिए मैं दो एक्सेस ले रहा हूँ, वाई एक्सेस ले ले रहा हूँ current in P per unit, ये बेसिकली मैग्नीट्यूड बताएगा inrush current का, और दूसरा है टाइम, ठीक है। तो जैसे ही आप स्विच ऑन करोगे तो पहले तो मुझे बहुत ही हाई inrush current देखने को मिलेगी, फिर धीरे धीरे क्या होगा, ये सेटल होना शुरू होगी, डाउन होता जाएगा इसका मैग्नीट्यूड, और थोड़ी देर बाद आपको देखने को मिलेगा कि ये जो है कंप्लीटली सेटल हो गया है। तो ये येलो लाइन जो है यहाँ तक आपको inrush current का ठीक ठाक मैग्नीट्यूड देखने को मिलेगा, और इसके बाद क्या होगा, ये आपकी नॉर्मल यानी कि टू टू थ्री परसेंट जो फुल no load current होती है वहीं पहुंच जाएगा, ठीक। तो येलो लाइन के लेफ्ट पोर्शन को हम लोग कहते हैं ट्रांजिएंट स्टेट, क्योंकि इस स्टेट में अभी तक करंट की वेवफॉर्म सेटल नहीं हुई है।
और देन स्टीडी स्टेट, इसके अंदर no load current की वेवफॉर्म हमारी सेटल हो गई है, यानी कि जितनी होनी चाहिए टू टू थ्री परसेंट उतनी ही हो गई है, ठीक। अब ट्रांजिएंट स्टेट, ठीक, इसका मैं यहाँ पे एक एग्जांपल दे देता हूँ। यहाँ पे ये एक आपका प्रैक्टिकल एग्जांपल है, यानी कि ये जो मैंने डायग्राम बनाया है इसका अगर प्रैक्टिकल देखें तो कुछ इस तरीके की inrush current यहाँ पे होगी। फॉर एग्जांपल के लिए कि सेकंड पीक 65 एम्पेयर पे, देन 38, देन 25, इस तरीके से, ठीक। Okay, now this is the inrush current wave shape, ये समझ में आ गया होगा। नाउ अगर हम बात करते हैं कि ऐसा ट्रांजिएंट स्टेट इतनी लंबी क्यों आई, तो इसके पीछे रीजन है टाइम कांस्टेंट ऑफ transformer कि आखिर इतनी देर क्यों लग गई inrush current को सेटल होने में। देखो होता क्या है कि जब भी अगर मैं आपको याद, आप अगर इस बात को जानते होगे, आपने कंट्रोल सिस्टम में भी पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो आने वाले समय में कभी हम लोग चर्चा करेंगे ट्रांजिएंट स्टेट, स्टेडी स्टेट, इन सबके। तो जनरली क्या होता है, जब भी हम किसी चीज़ को स्विच ऑन करते हैं तो शुरुआत में उसमें करंट की Waveshape इसी तरीके से ऊपर जाती है, देन सेटल होती है। तो ये जो टाइम पीरियड होता है, यानी कि इतना लंबा टाइम पीरियड ट्रांजिएंट स्टेट क्यों ले रही है या टाइम जो लेती है ट्रांजिएंट स्टेट, ये डिपेंड करता है टाइम कांस्टेंट पे। तो अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे हमारे पास transformer है, तो अगर हम टाइम कांस्टेंट ऑफ transformer की बात करें तो उसका formula tau equal to L by R होता है, ठीक है। अब transformer के अंदर इंडक्टेंस बहुत हाई होता है, यानी कि एल की वैल्यू बहुत हाई होगी क्योंकि केबल कॉइल है, रेजिस्टेंस बहुत कम होता है। और इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, क्योंकि हम लोग कॉपर वायर की वाइंडिंग लिए हुए हैं, इसमें रेजिस्टेंस हमारा क्या होता है, नेग्लिजिबल होता है <coughs> सॉरी। तो बेसिकली टाइम कांस्टेंट की अगर बात करता हूं तो इंडक्टर, हमारा इंडक्टेंस बहुत हाई है transformer में और रेजिस्टेंस उसका कॉपर वाइंडिंग का बहुत कम है, ठीक। तो ये बात समझ में आ गई। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि टाइम कांस्टेंट बहुत ज़्यादा हो गया transformer का, डिनोमिनेटर कम है और न्यूमरेटर बहुत ज़्यादा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि टाइम कांस्टेंट जो होगा, यानी कि मैग्नीट्यूड ऑफ टाइम कांस्टेंट बहुत ज़्यादा है, इसीलिए काफ़ी सेकंड लग जाते हैं, इसीलिए इतना ज़्यादा लंबा समय लगता है इस inrush current को सेटल होने में, ठीक है। और ये एक दिक्कत की बात भी है, यानी कि इसी वजह से transformer के अंदर हाई मैग्नीट्यूड की inrush current ट्रेवल करती रहती है, या कहते हैं सर्वाइव करती रहती है काफ़ी देर तक, काफ़ी सेकंड लग जाते हैं इसको सेटल होने में, ठीक है। तो ये रीज़न समझ में आ गया। तो अब यहाँ से हम कह सकते हैं सॉल्यूशन क्या है, आखिर इसका सॉल्यूशन क्या है। तो सॉल्यूशन आपके पास सिंपल है। अगर हम बात करते हैं सारी प्रॉब्लम की स्टार्टिंग कहाँ से हुई, तो सारी सारी प्रॉब्लम की जो स्टार्टिंग थी वो हुई जब हमने क्या करा, जब हमने इसको स्विच ऑन करा था टी इक्वल टू जीरो पे। तो अब सॉल्यूशन क्या है, कैसे हम बचा सकते हैं, तो आपको क्या करना है, आपको इसे अगर आपको चाहते हो कि आप inrush current पिक्चर में ना फ्लो करे, तो आपको जो ए पॉइंट है यानी कि पाई बाई टू, यहाँ पे आपको अपना transformer कनेक्ट करना है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सॉल्यूशन है, आपको वेवफॉर्म देखनी है सप्लाई वोल्टेज की, और जिस समय सप्लाई वोल्टेज आपका मैक्सिमम पे जाएगा आपको ठीक उसी टाइम पे transformer को अपने कनेक्ट कर देना है एट पाई बाई टू पे। क्लियर हो गया यहाँ पे, ठीक। अगर आप बी पे कनेक्ट करोगे तो यहाँ पे आपको कनेक्ट नहीं करना है, बी का ध्यान रखना है, पॉइंट बी मतलब एट टी इक्वल टू जीरो, या कह सकते हैं जिस समय वोल्टेज आपका जीरो पे हो। तो बस आपको इतना सा याद रखना है। यानी अगर मैं पूछूं कि inrush current को प्रॉब्लम को सबसे सिंपल तरीका कैसा सॉल्व करने का, तो आपको उसे पॉइंट ए यानी कि पाई बाई टू यानी कि जिस समय वोल्टेज अपने मैक्सिमम पे है तब आपको स्विच ऑन करना है, और जिस समय वोल्टेज जो है आपका जीरो पे है या बी पॉइंट कह लो या कह लो टी इक्वल टू जीरो पे, वहाँ पे आपको स्विच ऑन नहीं करना है transformer को। बस आपको इतना सा ध्यान रखना है। तो आई होप लेक्चर आपको समझ में आया होगा, ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, क्योंकि inrush current क्या है काफ़ी ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। हालांकि मैंने इसको doubling effect के साथ कवर किया था, पर फिर भी काफ़ी लोग मेरे से क्वेश्चन कर रहे थे कि सर inrush current का एक सेपरेट वीडियो बनाइए, तो उसके लिए मैंने आपके लिए सेपरेट वीडियो बना दिया है। ये आपको काफ़ी हद तक समझ में आया होगा। इसके अंदर मैंने inrush current के थोड़ा डिटेल में गया हूँ, वेव फॉर्म देखी, ट्रांजिएंट स्टेट को एनालाइज करा, हमने ये देखा कि कैसे Waveshape होती है और क्या पॉसिबल सॉल्यूशन है। तो पॉसिबल सॉल्यूशन बहुत सिंपल सा है, अगर आपको inrush current को रोकना है तो आपको सप्लाई कब ऑन करनी है, जब वोल्टेज अपने मैक्सिमम पे हो, यानी कि पॉइंट ए पे, जो हमने अभी देखा था। पॉइंट बी पे नहीं करना है, यानी कि जब टी इक्वल टू जीरो हो। ठीक, आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है या कोई चाहते हो कि आप कोई क्वेश्चन है आपके मन में जिसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। आपने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए धन्यवाद।